Benefit का opposite word kya hota है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Benefit का मतलब होता है लाभ या फायदा और इसका उल्टा होता है हानि या कमी। तो हानि या कमी को आप disadvantage या Drawback कह सकते हैं, यानी कि किसी चीज़ में कोई खामी होती है या किसी चीज़ में कोई कमी होती है तो उसको हम disadvantage या Drawback कह सकते हैं और loss भी कह सकते हैं। Loss वैसे गेन का अपोजिट होता है, लेकिन जो अगर आप इसकी नफ़ा के सेंस में यानी लाभ के सेंस में हम Benefit का मतलब देखें तो इसका opposite loss भी हो सकता है, L O S S loss. तो जैसे कि आप कह सकते हैं there is a benefit in this deal, यानी कि इस डील में Benefit है, तो इसका उल्टा हम कह सकते हैं there is a disadvantage in this deal, यानी कि इस डील में जो है नुकसान है, या there is a loss in this deal, यानी कि इस डील में हानि है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब hindi और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।